जिनको देखके मैं मिलता हूं कभी भी बात होती है तो मुझे लगता है कि हाँ बहुति के भारे में बात करी जा सकती है है ना कि मदल्ब अगर आप पब्लिक में जा रहे हो बात बात कररे हो दूसरों से तो कैसे करतेए, मतलब कर सकते हैं मेरी है audience like 14, 15, impressionable age तो इस time पर मैं मतलब कुछ ऐसा बोलूँ जो इनको अच्छा लगें हाँ, ठीक है, I can do that मैं ना मतलब अभी recently एक party वाटी में गया था ठीक है party में गया था वाँ पे ना एक तो होता है आपका एक friend group जिनसे आप बहुत अच्छे तरीके से बात बात करते हो जैल करते हो और फिर मतलब mutuals आ जाते हैं तो you're like कि हाँ ठीक है, hello, hi, सब कुछ सही yes, yes, एक level of wo welcomeness, कि आप welcoming हो सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं है फिर, फिर मैं बदाओ क्या आता है फिर आते हैं party में वो तुम्हारे 3-4 गलीच दोस्त बिलकुल गलीच जिनका ना जिन्दगी में मोटो बदाओ क्या है हम ऐसे ही हैं भाई party क्या होती है हम तो आए है क्या होता party हम तो enjoy करने आए हम तो enjoy करने आए भाई हम ऐसे ही है इनका पूरा time यही चल रहा होता भाई party में बस आते हैं गली चरकत आते ही घुसते ही गली चरकत भाई गली चरकत party में घुसे और बैन की चुद भाई बस गली आना बखवास बाते करना कि मतलब एक वो होता है ना party में तुम बैठे हो 5-6 लोग हैं सारे के सारे 7-8 बहुत सारे लोग हैं 10-15 लोग हैं सब बात बात कर रहे हैं कुछ 3-4 लड़के होते हैं इतने गली च उनका मकसद यह होता इस party में ना गली चोने की identity कहीं नहीं दिख रही और वो responsibility लेते हैं हम हम इस party में लेकर आएंगे diversity बाई गलीच बताओं क्या होता है गलीच बताओं मैं किसको बोल रहा हूं ऐसे लोग जिन्होंने दसवी के बाद किताब खोली उनके सर में दर्द हुआ उन्होंने उसके बाद कभी भी literature पढ़ाई नहीं कोई किताब कोई गल्ती से पकड़ा दें यह बोलते है भेंचोस सही है बहाई उसने अभी एक अभी तक बहन का लोडा क्यों नहीं बोला उसने एक लड़की को डिमीन क्यों नहीं किया conversation में गया यह है पूरा उनका पूरा का पूरा टिकी यही है, मतलब जैसे लोग बोलते हैं, अर्पित भाई आपका गिमिक है, शायद से रैप करते हो है, आप अपने आपको seriously नहीं लेते हैं, जो बिल्कुल सही है, ऐसे लोगों का यह गिमिक होता है, हर conversation में जाके उनका यह है, हमारा selling point यह conversation में, कि हम तो आया सही है,